So hello everyone AURBINDO Pharma Limited के क्वार्टर फोर के रिजल्ट आ चुके हैं। एंड गाइज यहाँ पे क्या हो सकता है इसका टारगेट प्राइस ये भी बताऊंगी, पूरी वीडियो वॉच कीजिए। यहाँ पे देखिए, पहले आप देखेंगे जो इनकी टोटल इनकम जनरेट हुई है ये 58,000 से हो गई है 66,000, मतलब इंक्रीज हो गई है। क्वार्टरली बेसिस में भी एंड ईयरली बेसिस में भी इनकी टोटल इनकम इंक्रीज हो गई है। ओके, आगे बात करूं मैं टोटल एक्सपेंसेस की, सो गाइस खर्चे भी इनके बढ़ गए हैं, 50,000 से 58,000 हो गए हैं। सो डायरेक्टली बात कर लेते हैं टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम की। आप देखेंगे यहाँ पर 7867 से ये डिक्रीज हो गई है, 5189 हो गई है गाइस, मतलब यहाँ पर रिजल्ट ज़्यादा अच्छे नज़र नहीं आ रहे हैं। एंड अर्निंग पर शेयर भी 9 से 8 हो गया है, मतलब डिक्रीज हो गया है। सो इनके रिजल्ट ज़्यादा अच्छे नहीं रहे। एंड गाइज यहाँ पे मैं बात करूँ ये शॉर्ट टर्म परस्पेक्टिव से 575 रुपीज़ के अराउंड इसका स्टॉप लॉस रहेगा ऑन वीकली क्लोजिंग बेसिस। बाकी आप देखेंगे 645 के अबाव अगर ये सस्टेन करता है सो 6 इसका जो टारगेट हो सकता है यहाँ पर ये 700 प्लस, मतलब यहाँ पे 700 प्लस इसका टारगेट हो सकता है।